ग्रह कले से परिशान यूबक ने फासी लगा कर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली मेनपुरी जनपत के करेल थाना चेतर के गाउन नंगला भदोरिया निवासी अंजीब कुमार तेस वर्स ने ग्रह कले से तंग आकर गाउ के बाहर पेड़ पार फासी पर लटक कर अपनी जीवन लीला समाप्त की है मृत्तक की दो बार्स पहले पूनम पुतरी रामनरेश निवासी थाना कुर्रा का गाउन रोसेला में साधी हुई थी मृत्तक सैफई मेडिकल यूनिवर्सिटी में रसोयों का काम करता था मृत्तक के सुहजन उसके ससुराली जनों को बिना सूचना दिये अंतिम संस्कार कर रही थी किसी तरह जानकारी होने पर उसके ससुराली पच्च के लोगों ने समय पर पहुँचकार पुलिस के साथ जलती हुई चिता से सब को निकलवा लिया पुलिस ने पंच नामा भर कार पोस्ट माटम के लिए भिज़ दिया जामेदू पर बन गदा ओधा कमरा उमका जाए फिर कैसे पता लगा आपको इा भाद पता सब्सक्छार आपको और तहिए इनकी बॉड़ी थी जला ती जा रही थी पर पुलिस खो किसे ने पुलाया ने आ एका ने इः रुकवा दिग गई अ्ट पार्वां लिए जा ज़ू क्या सक है आपको बोला जो बोली आपको उते खने बोली जो जो इनकी रोग नहीं जाने का जी खेती गई उपर लड़ाई होती रोग जो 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 ती सकच देत यदे नहीं कहाई बेपी बेपक कछ क्या साल है मुई शादी को कहा है आपका माई का बढ़ता है ये मामला कुछ इस प्रकार है कि म्रतक अजीब कुमार ग्रह कलेश के चलते दीमा की तोड़ से परेशान था गुरुबार साम साथ बजे वए घर से बिना वताई चला गया देर रात तक बापस न आने पर सुएजन उसको कई रातों तक तलास करते रहे मगर पता नहीं चला सुकुरवार को सुबे लगबग तीन बजे पडोसी गाउ का कोई खेतों की तरब गया उसने सीसम के पेड़ पर यूबक को फासी पर लटका देख कर पैचान कर उसके गाउ में जाकर खबर की सुएजन ने जाकर पेड़ से सब को उतार कर अंतिम संसकार की तैयारी कर गाउं के बाहर ले जाकर चिता बना कर उस पर रख कर आग लगा दी उसी समय मरत्यक के ससुर राम नरेस अपने गाउं के लोगों के साथ अंतिम संसकार इस्तल पर पोलिस सहित आ गए पोलिस ने जलती हुई चिता को बुझा कर अर्ध जले सब को अपने कबजे में ले लिया पंच नामा भर कर पोश्ट माटम के लिए भीजा है मरत्यक के घर के लोग पोलिस को देख कर भाग गए हैं घर के दरवाजे खुले हुए हैं घर पर कोई भी नहीं है आसी पर लटका सब मिला हमें कश नहीं मिले हैं कैसे पता लगा पता तब अब लगाए दो लड़िका तब पता अब जब बता नहीं के खुद मात दो के खुद लटकाए दो आप माई के पचके हैं हाँ